हेलो एब्रिवान कैसे हैं आप सब स्वागत करती हूँ आप सब का मेरे यूट्यूब चानल पर आज की वीडियो में मैं आप सब के साथ शेर करने वाली हूँ पनीर के परांथे की रेसिपी वीडियो में आप देखी सकते हैं हमारे पनीर के परांथे जो हैं वो एकतम लाचपाब बने हैं फुल ओफ फिलिंग बहुत सारी फिलिंग एड़ की है हमने तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किये जल्दी से पनीर के परांथे बनाना शुडू करते हैं पनीर परांथा बनाने के लिए सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे और डो बनाने के लिए यहां पर गेहूं का आटा लिया है मैंने दो कप आप अपने अनुसार ले सकते हैं अब इसमें हम एड़ करेंगे सॉल्ट वन टीस्पून बिल्कुल थोड़ा सा नमक एड़ करेंग तो सब चीजों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है नमक और ओल जो है वो आटे में अच्छे से मिक्स हो गए हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और इसका एक सॉफ्ट आटा हम तयार कर लेंगे सॉफ्ट डो हम तयार कर लेंगे अब सॉफ्ट डो का मतलब यहां पे बहुत जादा पानी आड़ करने से नहीं है हमें थोड़ा थोड़ा पानी इसमें आड़ करना है और आटे को इस तरह से जोर-जोर से मसल मसल के soft करना है, चिकना करना है आटे में लचक होना बहुत जरूरी है आप देख सकते हैं मैंने आटा तयार कर लिया है और आटा बिल्कुल soft बना है तो अभी आटे को हम इस तरह से fold करके रख देते हैं इस पे थोड़ा सा oil हम apply कर देंगे ताकि आटा जो है वो सूप ना जाए तो यहाँ पे हल्का सा oil मैंने लगा दिया है अब डो को हम cover करके rest करने के लिए रख देते हैं जब तक डो rest कर रहा है तब तक हम पनीर की filling तयार कर लेंगे तो यहाँ पे पनीर लिया है मैंने 500 ग्राम के करीब और उसे हम सबसे पहले करदू कस कर लेंगे इस तरह से grate कर लेंगे चलिए जल्दी से मैं यहाँ पे सारा पनीर जो है वो grate कर लेती हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पनीर को अच्छे से grate कर लिया है तो पनीर हमारा जो है वो ready हो गया है तो आप देख सकते हैं फ्रेंट्स पनीर जो है वो बिल्कुल तैयार है अब हम इसमें आड़ करेंगे थोड़े से सूखे मसाले सबसे पहले half teaspoon zero then one tablespoon धनिया पाउडर इसमें आड़ करेंगे red chili powder one teaspoon अपने taste के according भी आप add कर सकते हैं हल्दी powder one fourth teaspoon इसके बाद इसमें आड़ करेंगे ग्रीन चीली पान से छे जिसे बारिक बारिक काट लिया है अदरक का paste आड़ करेंगे इसमें half teaspoon जितना then जीरे को हमने dry roast का लिया था और उसका powder बना के one teaspoon इसमें यूज किया है काली मिर्च का पाउडर one fourth teaspoon आमचूर पाउडर one teaspoon नमक आप अपने टेस्ट के according इसमें आड़ कर सकते हैं then इसमें आड़ करेंगे onion तो यहां पर एक large onion लिया है मैंने और उसे पाइली चॉप कर लिया है और अब इन सब चीजों को सारे मसालों को हम अच्छे से mix कर लेंगे ताकि सारे मसाले जो है वो पनीर के साथ अच्छे से mix हो जाएं अब मैं इसमें आड़ करूंगी थोड़ी तो चलिए सारे मसालों को हमने अच्छे से mix कर लिया है और filling जो है वो बनकर तयार है तो हम जल्दी से परांठे तयार कर लेते हैं डो चेक कर लेंगे आप देख सकते हैं डो जो है वो बिल्कुल तयार है बिल्कुल एक से तेड़ मिनट के लिए हम डो को अगें इस तरह से नीट कर लेंगे आटा हमारा बिल्कुल तयार है आप देख सकते हैं चलिए जल्दी से परांठे बनाना शुरू करते हैं तो आटे का पेड़ा लेंगे हम और आप देख सकते हैं जिस तरह से मैं आटे को खींच रही हूं तो आटा जो है वो पूरा खींच रहा है मैं इसी लचक की जो है वो बात कर रही थी तो आप देख सकते हैं यहां पर मैंने एक बड़ा सा पेड़ा जो है वो ले लिया है इसे हम डिप करेंगे आटे में अच्छे तरह से कोट करेंगे अब इस बॉल को हमें शेप देनी है एक कटोरी की तो अपने अंगूठे और फिंगर की हे से हम इसे एक बोल की शेप देंगे कटोरी की शेप हम देंगे जिसमें हम इजीली फिलिंग जो है वो रख पाएं फिल कर पाएं तो आप देख सकते हैं बीच से मैंने इसे मोटा रखा है किनारों से हलका सा पतला और किनारे से फिर से मोटा है तो अब इस कटोरी में हम इस तरह से ड़ू चरण से अड़ा करें geb छलिए फीलिंग यहां बोगत सारी पर प्विलिंग करने के बाद इस तरह से दोनों अंगुठे और फिंगर्स की हेल्प से हम इस कटोरी को जो बॉल हमने रेडी किया है उसे हम इस तरह से बंद कर देंगे और उपर से एक्स्ट्रा आटा वो हम निकाल लेंगे इसमें हमें किसी भी तरह के क्रैक्स नहीं चाहिए क्रैक होंगे तो पराठा आएगा अब देख सकते हैं फिलिंग अच्छे से सेट हो गई है अब अगें इसे हम डिप करेंगे आटे में अच्छी तरह से कोट करेंगे और आटे में ही इसे हाथों से इस तरह से फिंगर से हलका हलका बिल्कुल जेंटली इसे प्रेस करते रहेंगे इसे फैला लेंगे ताकि जो filling हमने इसमें add की है वो अच्छे से spread हो जाए हर तरफ, तुछ लिए इसे मैंने फैला लिया है, अब इसे हम roll कर लेंगे, rolling pin की help से, अब परांठे को हमें beat से कभी भी नहीं roll करना है, हमेशा परांठे को उसकी side से roll किया जाता है, तो बिल्कुल हलके हाथों से इसे हम roll कर लेंगे, आप देख सकते हैं कितनी आसानी से परांठा जो है वो roll हो रहा है, चलिए परांठा मैंने यहां पर ready कर लिया है, अब देख सकते हैं, बिल्कुल even हमारा परांठा जो है वो roll हुआ है, तो चलिए जल्दी से आप परांठे को सेक लेते हैं तो medium to high flame पे तवा गरम कर लिया था मैंने और परांठे को इसमें आड़ कर देंगे एक से दो मिनट के लिए एक साइट से हम इसे सेकेंगे सो दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं एक साइट से परांठा जो है वो सेक गया है तो उसे हम बदल के दूसरी साइट से भी अगेन 1-2 मिनट के लिए सेक लेंगे then एक से दो मिनट हो जाने के बाद हम इसमें आड करेंगे घी या फिर ओईल जो भी आप डालना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे देसी घी आड कर रही हूँ दोनों साइट पे अच्छे से घी अपलाए कर लेंगे और 30 से 40 सेकिंड के लिए इसे बिल्कुल हलका सा हम दुबारा से सेक लेंगे हाई फ्लेम पे चले आप देख सकते हैं फ्रेंस हमारा परांठा जो है वो कितना यमी लग रहा है गर्मा गरम परांठा मिल जाए दहीं के साथ या अचार के साथ अब इसी तरीके से इसी प्रॉसेस को रिपीट करते हुए अब देख सकते हैं एक साइट से एक से दो मिनट के लिए पकाने के बाद इसे हम टर्न करेंगे और दूसरी साइट से भी पका लेंगे चलिए इस पे अप्लाए करेंगे थोड़ा सा घी दैन इसे 32-40 सेकेंड अगेन हाई फ्लेम पे हमें पका लेना है और हमारा पराठा जो तो हमारे गर्मा गरम पनीर के पराठे जो है वो बनकर बिल्कुल तैयार है बिल्कुल यमी यमी चलिए इसे भी हम सर्फ कर देते हैं अपने फ्रेंट्स आप घर पर ही इजी ली दुकान जैसे मार्केट जैसे पनीर के परांठे जो है वो आसानी से तयार कर सकते हैं चलिए यहां पे मैं आपको परांठा एक काट के दिखाती हूं परांठा जो है वो बहुत गरम है तो चलिए अब देख सकते हैं सी फिलिंग जो है वो परांठे में बिल्कुल इवनली स्प्रैट हुई है हर तरफ पूरे परांठे में बाहर से हमारा परांठा जो है वो हलका सा क्रंची बना है और अंदर से आप देख सकते हैं फुल ओफ फिलिंग तो रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा अगर आप हमारे चैनल पर नए है और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की डिलिश्यस रेसिपीज के लिए थैंक्स वो वाचिंग मिल्टें